हेलो स्टूडेंट्स, मैं विकास और मैं आप सभी का Knowledgebeem यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में मैं क्लास ट्वेल्व के विद्यार्थियों के लिए UP Board Exam 2022 का इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर आपको आंसर के साथ इस वीडियो में शो करने वाला हूं। तो मैं वीडियो स्टार्ट करूं उससे पहले आपको बताना चाहूँगा, यदि आप UP Board Exam 2022 का और भी सेट का जो है इंग्लिश का पेपर देखना चाहते हैं आंसर के साथ, तो हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। वहाँ पर मैंने पेपर का जो लिंक है वह शेयर किया हुआ है। तो हमारे Telegram Channel का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो जैसा कि देख सकते हैं, यह कक्षा बारह के लिए जो है 2022 का इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर है। तो यहाँ पर जो निर्देश है उन्हें आप पढ़ सकते हैं वीडियो को रोककर अच्छे से देख सकते हैं। यहाँ पर आपका सेक्शन ए, जिसमें कि रीडिंग से संबंधित क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट हो रहा है। तो इसके अंतर्गत आपको जो पहला प्रश्न दिखाई दे रहा है, इसमें आपको एक पैसेज दिया गया और इस पैसेज को आपको पढ़ने के बाद जो नीचे प्रश्न पूछे जाएंगे उन प्रश्नों का आपको उत्तर लिखना होगा। यह एक अनसीन पैसेज होता है जो कि आपकी किताब से नहीं होता है, ठीक है। तो इसे आपको पढ़ना है, पढ़ लीजिएगा आप अच्छे से। इसके बाद देख सकते हैं नीचे भी शेष भाग है उस पैसेज का, इसे भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप इन्हें अच्छे से पढ़ लीजिएगा और इस पैसेज को पढ़ने के बाद नीचे जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों का उत्तर आपको इसी पैसेज के आधार पर देना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन पूछा है, व्हाट रिलीजियस ग्रुप, यानी कौन से धार्मिक समूह इनहैबिटेड निवास करते थे अफगानिस्तान, मतलब अफगानिस्तान में before the advent of Islam, इस्लाम के आगमन से पहले, यानी इस्लाम के आगमन से पहले अफगानिस्तान में कौन से धार्मिक समूह निवास करते थे या बसे हुए थे। तो इसका जो उत्तर है मैं आपको नीचे लिखकर जो स्पष्ट कर दूंगा, उससे पहले आप क्वेश्चन देख लीजिए। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, what is meant by the phrase the period of the epics, यानी महाकाव्यों के समय के वाक्यांश का अर्थ क्या है। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, what was Taxila famous for, यानी तक्षशिला किसके लिए प्रसिद्ध था। इसके बाद चौथा क्वेश्चन है, what has been common to the people of Afghanistan and parts of Central Asia despite their differences religions, यानी अफगानिस्तान के लोगों और मध्य एशिया के लोगों के बीच उनके डिफरेंस रिलीजन्स यानी भिन्न भिन्न धर्म के बावजूद क्या समानता है। तो क्या समानता है ये आपको मैं लिखकर नीचे जो है दिखाऊंगा। इसके बाद देख सकते हैं ई वाले क्वेश्चन में पहला दूसरा तीसरा करके क्वेश्चन पूछा है, करा which word in the passage means arrival और कमिंग, यानी गद्यांश में किस शब्द का अर्थ आगमन होता है या आना होता है। इसके बाद दूसरा कह रहा है कि what are meant by monuments and monasteries, monument मतलब स्मारक और मोनेस्ट्रीज मतलब मठें, इनका आपको जो है क्या अर्थ होता है बताना है। इसके बाद तीसरा है give the synonyms of entirely, यानी इंटायरली का आपको जो है पर्यायवाची शब्द बताना है। तो इनका जो उत्तर देखिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है।
तो पहले वाले क्वेश्चन का उत्तर देख सकते हैं किस तरह से मैंने लिखा है। Largely Buddhist inhabited Afghanistan and part of Central Asia before the advent of Islam, यानी इस्लाम के आगमन से पहले अफगानिस्तान और मध्य एशिया के भागों में ज़्यादातर बुद्धिस्ट यानी कि बौद्ध धर्म को मानने वाले इनहेबिटेड निवास करते थे। इसी तरह से आप देख सकते हैं, करा है what is the meant by the phrase the period of the epics. Epics के समय के वाक्यांश का मतलब क्या है, यानी महाकाव्य के समय के वाक्यांश का फ्रेज का अर्थ क्या है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है the phrase यानी वाक्यांश the period of the epics, ऐसे ही स्टार्टिंग कीजिएगा। मीन्स यानी इसका अर्थ है the period of the Ramayana and the Mahabharata, यानी रामायण और महाभारत का समय। इसके बाद देख सकते हैं आपका what was Taxila famous for, तो यहाँ पर मैंने इसका उत्तर लिखा है, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आपका डी वाला क्वेश्चन है, तो इसका भी आंसर मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर स्पष्ट रूप से ना दिख रहा हो तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा। इसके बाद आपका ई वाले में जो है कमिंग या अरीवल का जो है आपको मीनिंग जो है पैसे में फाइंड आउट करना था, तो एडवेंट मतलब आगमन होता है, यह हो जाएगा। इसके बाद आपका देख सकते हैं मोनूमेंट्स एंड मोनेस्ट्री वाला, यहाँ पर मैंने जो है इसका अर्थ लिखा हुआ है। और इसके बाद आपको सिनोनिम्स बताना था इंटायरली का, तो यहाँ पर कम्प्लीटली मतलब पूरी तरह, या आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा ताकि स्पष्ट रूप से दिखाई दे। इसके बाद आपका सेक्शन बी स्टार्ट हो रहा है, इसमें राइटिंग से संबंधित आपको प्रश्न दिखाई दे रहा है, जिसमें कि आपको आर्टिकल लिखने के लिए कहा जा रहा है, तीन टॉपिक दिया हुआ है। तो आर्टिकल जो है आप हेडिंग से लिखें, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। आर्टिकल का पूरी तरह से मतलब जो है यहाँ पर एसे से कर दिया गया है। अगर आप देखेंगे कक्षा दस का जो इंग्लिश का पेपर इस बार हुआ था बोर्ड एग्जाम में, उसमें जो आर्टिकल आपको लिखने के लिए आएगा, लिख, लिखने के लिए आया था, उसमें हेडिंग आपका दे दिया था। तो इसका मतलब है आर्टिकल आप हेडिंग के अंतर्गत लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ क्लियर कर लीजिएगा। और आर्टिकल कौन से इंपॉर्टेंट है, मैंने अपने चैनल पे वीडियो बनाया हुआ है, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं आप। इसका तीसरा जो क्वेश्चन आपका लेटर राइटिंग से है, तो लेटर राइटिंग पर भी कंप्लीट हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट है, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। बहुत ही आप हमेशा एक पर्सनल लेटर याद रखें, वो पर्सनल ज़रूर पूछा जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर भी पूछा गया है। इसके बाद जो है आपका सेक्शन सी अर्थात ग्रामर का जो क्वेश्चन है वही स्टार्ट हो रहा है, तो इसमें आपको सही विकल्प का चुनाव करना है। तो इसमें आपका देखिए पहला जो क्वेश्चन है कह रहा है that which can not be corrected is called, यानी जिसे सही नहीं किया जा सकता है उसे क्या कहा जाता है, तो उसे जो है इनकॉरिजिबल कहा जाता है। तो मैं इसे जो है टिक कर देता हूँ, ठीक है, इनकॉरिजिबल। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। A phrase a bone of contention means, यानी झगड़े की जड़ वाक्यांश का मतलब है। अ बोन ऑफ कंटेंशन इसमें होता है झगड़े की जड़। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो है ऑप्शन दिया हुआ है रीजन ऑफ क्वेरल, ठीक है, तो यही जो है हमारा जो है सही ऑप्शन है।
इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपका सी वाला जो क्वेश्चन है आपको सिनोनिम्स बताना है बेन। बेन मतलब अभिशाप होता है, तो आप यहाँ पर जो है कर्ज जो है आपका सही है, ठीक है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। करा है ऑलवेज स्पीक अ ट्रूथ, इसमें आपको किस वर्ड में गलती है तो ऑलवेज स्पीक द ट्रूथ होता है, तो यहाँ पर जो आर्टिकल ए है यह वाला जो है आपका गलत है, इसी पे हम लोग टिक लगाएंगे, ठीक है, यही यानी आपका सही ऑप्शन है। इसके बाद आपका यहाँ ई है, आपको एंटोनिम्स बताना है एंशिएंट का। एंशिएंट मतलब होता है आपका प्राचीन या पुराना, तो मॉडर्न मतलब होता है जो आपका नया, आपको विलोम शब्द बताना है, तो यह वाला जो ऑप्शन है मॉडर्न यह सही है, ठीक है। तो अगर आप इन सारे टॉपिक्स का तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को विजिट करके अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। इसके बाद देख सकते हैं आपका पाँचवें में जो है ये वाला जो क्वेश्चन है नरेशन से है, पहला दूसरा करके दो डायरेक्ट नरेशन दिया है, जिसे इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करना है, केवल एक को ही चेंज करने के लिए कहा गया आपको। तो इसका जो उत्तर है मैं आपको नीचे भी स्पष्ट कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद बी वाला जो क्वेश्चन है ये आपका देख सकते हैं आपका सिंथेटिस से है, इसमें भी पहला दूसरा करके दो क्वेश्चन पूछा है, जिसमें से केवल एक को जैसा निर्देश दिया है ब्रैकेट में वैसा आपको कंबाइन करना है। तो इसका भी उत्तर मैंने नीचे जो है आपको क्लियर किया है, उसे मैं आपको शो कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद सी वाला जो है आपका ट्रांसफार्मेशन से है, इसमें भी पहला दूसरा करके दो क्वेश्चन पूछा है, जिसमें से केवल एक क्वेश्चन को करना है। तो इसका भी जो आंसर है मैंने नीचे लिखा हुआ है, तो मैं आपको दिखाता हूँ अभी। इसका जो आपका जो डी वाला है यह आपको जो है करेक्ट करने के लिए दिया गया है, किसी एक को करेक्ट करना है, सिंटेक्स से है, पहला दूसरा करके दो आपको वाक्य दिया गया, केवल एक वाक्य को सही करना है। तो इसका भी उत्तर मैंने नीचे लिखा है, अभी दिखाते हैं आपको। इसके बाद ई वाला जो आपका होमोफोन से है, इसमें से आपको पहला दूसरा करके दो शब्दों का समूह दिखाई दे रहा है, तो इसमें से केवल एक ही शब्द समूह का आपको वाक्य में प्रयोग करना है जो कि इनकी मीनिंग को क्लियर कर दे, ठीक है। यहाँ पर वर्ड्स पेयर दिया हुआ है, शब्दों का एक जोड़ा, तो इसका वाक्य में इस तरह से प्रयोग करना है ताकि इनकी मीनिंग स्पष्ट हो जाए, केवल एक का ही, ठीक है। तो इसका भी उत्तर मैं नीचे आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर पाँचवें का ए वाला जो है डायरेक्ट नरेशन मैंने दोनों का बना, दोनों डायरेक्ट नरेशन का इनडायरेक्ट नरेशन यहाँ पर बनाया हुआ है। दूसरा वाला देख सकते हैं आप किस तरह से, यानी कि जो बी का पहला है सिंपल सेंटेंस बनाया गया, और जो बी वाला यानी कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाया गया है, इसे आप ऐसे भी बना सकते हैं, दो सी इज रिच कामा देकर सी इज नॉट हैप्पी, ऐसे भी बना सकते हैं, या आल्दो से बना सकते हैं। आप चाहो तो एट लगा सकते हो, नहीं तो एट नहीं लगाते हैं तो कामा लगाना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद आपका पैसिव वाइज देखिए यहाँ पर मैंने बनाया हुआ है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बनाया हुआ है। और इसके बाद आपका डी का जो है पहला देखिए मैंने करेक्ट किया हुआ है, एट आ जाएगा। और जो दूसरा वाला है यह दो तरह से हो सकता है, I am too happy not to see you. तो यहाँ पर देखिए आपको इन्फिनिटिव जो है निगेटिव बनाना होगा तभी आपका सकारात्मक अर्थ आएगा, या फिर I am happy to see you ऐसे भी आप बना सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद आपका होमोफोन्स है, तो देख सकते हैं किस तरह से मैंने वाक्य में प्रयोग किया है और एक ही करना होता है आपको, तो यहाँ पर मैंने दोनों का बना दिया है। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो आपका क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है, इसमें आपको एक हिंदी का पैसेज दिया जाएगा और जिसे आपको इंग्लिश में जो है ट्रांसलेट करना है। अगर हिंदी से इंग्लिश में बिल्कुल भी आप ट्रांसलेट नहीं कर पाते हैं तो हमारे चैनल को विजिट करके प्लेलिस्ट में चेक करेंगे तो आपको जो है एक कंप्लीट प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जिसे आप देखकर काफ़ी अच्छे से हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना सीख सकते हैं। ठीक है, यह मैं आपको दिखा दे रहा हूँ पैसेज। इसके बाद आपका जो है क्वेश्चन नंबर जो है सेवन आता है, जिससे जो कि सेक्शन डी के अंतर्गत यहाँ से आपका इंग्लिश टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन शुरू होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में ए बी करके आपको दो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। ए में भी अथवा करके क्वेश्चन है, बी में भी अथवा करके क्वेश्चन है। केवल एक एक प्रश्नों का उत्तर आपको लिखना है। तो हमारे Mobile Application से आप इनकी तैयारी कर सकते हैं। हमारे Mobile Application का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप जरूर एक बार जाकर देखें। ठीक है, तो यह हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर एट आता है। तो क्वेश्चन नंबर एट में जो है आपको ए बी करके दो क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जिसमें से केवल एक प्रश्न का उत्तर आपको जो है लिखना है ऑलमोस्ट एट्टी वर्ड्स में। यह भी आपके इंग्लिश प्रोज से है और इस पर भी हमारे हमारे Mobile Application पे आपको देखने को मिल जाएगा प्रिपरेशन, जाकर आप डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर नाइन जो है ये आपका इंग्लिश पोएट्री से है। इसमें आपको एक स्टेंजा दिखाई दे रहा है। इस स्टेंजा को आपको जो है पढ़ना है और पढ़ने के बाद नीचे जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों का उत्तर आपको इसी स्टेंजा के आधार पर देना होगा। तो अगर आप किस तरह से कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन का आंसर लिखा जाता है नहीं जानते तो हमारे Mobile Application पे जाइए, वहाँ पर मैंने जो है इस सब का प्रिपरेशन कराया है। ठीक है, तो यहाँ पर ए बी सी करके तीन क्वेश्चन पूछा गया है, जिनका उत्तर आपको ऊपर देके स्टेंजा के आधार पर देना है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो दस है, इसमें आपको सेंट्रल आइडिया लिखने के लिए तीन पोएम दिया गया है। केवल एक पोएम पर आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है। तो इन तीनों पोएम पर मैंने सेंट्रल आइडिया आपको अवेलेबल कराया है, जाकर आप हमारे Mobile Application पर चेक कर सकते हैं या फिर हमारे वीडियोस में भी चेक करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो इलेवन है, इसमें आपको देखिए ए बी करके दो क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें कि अथवा अथवा करके भी आपको प्रश्न दिखाई दे रहा है। इसमें से ए वाले से एक क्वेश्चन का उत्तर लिखना है और बी वाले से भी एक क्वेश्चन का उत्तर लिखना है, जो कि आपके इंग्लिश सप्लीमेंट्री से है। और इस टॉपिक का भी प्रिपरेशन हमारे Mobile Application पे है, वहाँ से जाकर आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर बारह जो कि लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर भी आपको ए बी करके दो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, जिसमें से केवल एक क्वेश्चन का उत्तर आपको लगभग अस्सी शब्दों में लिखना है। यह भी आपके इंग्लिश सप्लीमेंट्री से है और इसका भी प्रिपरेशन हमारे Mobile Application पे आपको देखने को मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आसानी से आप इसको तैयार कर सकते हैं। तो ज़रूर आप लोग हमारे Mobile Application Knowledgebeem को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कीजिएगा, आपके इंग्लिश के प्रिपरेशन में काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। और साथ ही साथ अगर आप और भी जो एग्ज़ाम हुए थे इंग्लिश का चौबीस ज़िलों को छोड़कर उन ज़िलों का पेपर अगर आप देखना चाहते हैं आंसर के साथ तो हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। और साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Knowledgebeem Real Vlogs channel का जो है लिंक दिया है, वहाँ पर मैं एजुकेशन से हटकर आप लोगों के लिए वीडियो लाऊंगा, अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा, तो आप उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और उसी चैनल पे मैं आप लोगों को गाइड भी करूँगा कि आपको इंटर के बाद किस डायरेक्शन में अपनी एजुकेशन को जारी रखना चाहिए ताकि आप अच्छा करियर गेट कर सकें। तो ज़रूर उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है उस चैनल का। अभी वहाँ पर हमारे फ्रेंड्स जो हैं काम कर रहे हैं, तो मैं भी जो है एग्ज़ाम के बाद आप लोगों के खाली होता हूँ तो आप लोगों के लिए वहाँ पर वीडियो लाऊंगा। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much watching this video.